monsoon almost सब जगह आ ही चुका है तो जब ये बारिश होती है तो हमारा मन करता है कि हम कुछ चटपटा सा अच्छा सा खाएँ। तो इसके लिए आज हम बना रहे हैं यहाँ पर कांदा भज्जी, जिसे हम प्याज के पकोड़े या प्याज के भजिया भी बोलते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैंने प्याज लिए हैं, प्याज को छील लिया है और इसका बीच का डंठल निकाल लें। फिर उसके बाद में इसको हाफ कट करके और इसकी पतली पतली स्लाइसेस कट कर लेनी है इस तरह से, जिसे हम हाफ मून भी बोलते हैं। अगर आप इस तरह से नहीं कर पाते तो आप हाथ से लेके और चाकू से इसे पतला पतला काट सकते हैं। फिर हमें इसे हल्के हाथों से इसकी सारी कलियाँ अलग कर देनी है इस तरह से। अगर आप इस तरह से नहीं कर पा रहे तो इसे मुट्ठी में लेते हुए हल्के हाथ से इसकी सारी फाँकें अलग अलग कर लें। फिर इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्ची, कद्दूकस किया हुआ अदरक और थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ। आप चाहे तो इसकी पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे यहाँ पर ग्रेट कर रही हूँ। फिर इसमें डाला है कटा हुआ हरा धनिया पत्ती और अजवाइन, जिसे मैंने हाथ से क्रश करके डाला है, जिससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। और सेम वैसे ही हमें साबुत धनिया भी डालना है हाथ से क्रश करके। फिर इसमें डाले घर के बेसिक मसाले, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची, धनिया पाउडर, थोड़ी सी हींग और थोड़ी सी शक्कर, जो इसमें एक अलग ही टेस्ट लाएगी। उसके बाद मैंने इसमें डाला है चावल का आटा, कसूरी मेथी और बेसन। ये सारी चीज़ों को डालने के बाद में हम इसमें डालेंगे एक स्पेशल चीज़, वो है सरसों का तेल। आप ये ज़रूर ट्राई करना, आपके पकोड़े बहुत ही अच्छे बनेंगे। फिर उसके बाद में हम इसे हाथ से अच्छे से मसलते हुए इसे मिक्स कर लेंगे। इस तरह का हो गया है ये। हमें इसमें पानी नहीं डालना है या कुछ भी नहीं डालना है। सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक हमने इसमें पहले इसलिए नहीं डाला, नहीं तो नमक अपना पानी छोड़ देता है और ये बैटर बहुत गीला हो जाएगा। इस बैटर को हमें गीला नहीं करना है। यहाँ पर मैंने हाथ को थोड़ा सा गीला करके और इसे इस तरह से फैला लिया है हाथ पे और गरम तेल में मैं इसके भजिए बना रही हूँ, जिसे हम कांदा भज्जी भी बोलते हैं। फिर इसे मीडियम फ्लेम पे हमें उलट पलट करते हुए अच्छे से फ्राई कर लेना है इसके क्रिस्पी होने तक। इसमें हमें बेसन और चावल कम ही डालना है। ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा कांदा भज्जी बनके तैयार है।